नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल Exam Soch पर। दोस्तों इस वीडियो में हम करेंगे संविधान के 100 महत्वपूर्ण प्रश्न। फ्रेंड्स, अगर आप किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए वेरी इंपॉर्टेंट है, इसलिए दोस्तों आप इस वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा। वीडियो बहुत ही शानदार जबरदस्त होगी। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद भारत के राष्ट्रपति के चुनाव से संबंधित है? अनुच्छेद 54 है जो राष्ट्रपति के चुनाव से संबंधित है, आर्टिकल 54 है। और आर्टिकल 52 में क्या बताया गया है? अनुच्छेद 52 में बताया गया है कि भारत का एक राष्ट्रपति होगा। भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद राष्ट्रपति पर महाभियोग हेतु प्रक्रिया का प्रावधान करता है? अनुच्छेद 61 में राष्ट्रपति पर महाभियोग की प्रक्रिया बताई गई है, अनुच्छेद 61 में। और महाभियोग की प्रक्रिया कहाँ से ली गई है? अमेरिका से महाभियोग की प्रक्रिया ली गई है, अमेरिका के संविधान से। नेक्स्ट क्वेश्चन, संविधान का कौन सा अनुच्छेद राज्य को ग्राम पंचायत स्थापित करने का आदेश देता है? अनुच्छेद 40 है जो राज्य को ग्राम पंचायत स्थापित करने का आदेश देता है, आर्टिकल 40 है। कौन सा अनुच्छेद भारत के प्रधानमंत्री की नियुक्ति से संबंधित है? अनुच्छेद 75 है, अनुच्छेद 75 है जो प्रधानमंत्री की नियुक्ति से संबंधित है। और प्रधानमंत्री की नियुक्ति कौन करता है? राष्ट्रपति प्रधानमंत्री की नियुक्ति करता है। भारत का राष्ट्रपति प्रधानमंत्री की नियुक्ति करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय संविधान के किस भाग को भारत का मैग्ना कार्टा कहा जाता है? भाग 3 को मैग्ना कार्टा कहा जाता है। भाग 3 को, जिनमें मौलिक अधिकार बताए गए हैं, और मौलिक अधिकार अनुच्छेद 12 में, अनुच्छेद 12 से 35 में बताए गए हैं। अनुच्छेद 12 से 35 में मौलिक अधिकार बताए गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत का सर्वोच्च विधि अधिकारी कौन होता है? भारत का महान्यायाधीश अटॉर्नी जनरल भारत का सर्वोच्च विधि अधिकारी होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है दोस्तों, भारत की संविधान सभा की पहली बैठक की अध्यक्षता किसने की थी? डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा ने संविधान सभा की पहली बैठक की अध्यक्षता की थी। और डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा ये अस्थायी अध्यक्ष थे। अगर पूछा जाए संविधान सभा के अस्थायी अध्यक्ष कौन थे, तो डॉक्टर सच्चिदानंद, सच्चिदानंद सिन्हा अस्थायी अध्यक्ष थे संविधान सभा के, और डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद अस्थायी अध्यक्ष थे। भारत में एकल नागरिकता की अवधारणा अपनाई गई है, ब्रिटेन से अपनाई गई है, इंग्लैंड से एकल नागरिकता की अवधारणा भारतीय संविधान में अपनाई गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन, संसद के दोनों सदनों की संयुक्त बैठक की अध्यक्षता कौन करता है? लोकसभा अध्यक्ष दोनों सदनों की संयुक्त बैठक की अध्यक्षता करता है। और दोनों सदनों की संयुक्त बैठक अनुच्छेद 108 के तहत बुलाई जाती है। अनुच्छेद 108 के तहत राष्ट्रपति के द्वारा दोनों सदनों की संयुक्त बैठक बुलाई जाती है। अनुच्छेद 108 के तहत राष्ट्रपति के द्वारा और संयुक्त बैठक की अध्यक्षता लोकसभा अध्यक्ष करता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में राज्यसभा के लिए अधिकतम कितनी सीटें निर्धारित हैं? 250 सीटें राज्यसभा के लिए निर्धारित की गई हैं और वर्तमान समय में 245 सीटें राज्यसभा में हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में लोकसभा के लिए अधिकतम कितनी सीटें निर्धारित की गई हैं? पाँच सौ बावन सीटें लोकसभा में निर्धारित की गई हैं, अधिकतम पाँच सौ बावन सीटें। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, किस अधिनियम के द्वारा यह व्यवस्था की गई कि मद्रास और बंबई के गवर्नर गवर्नर जनरल के अधीन रहेंगे? रेगुलेटिंग एक्ट 1773 के द्वारा व्यवस्था की गई थी। 1773 के नियामक अधिनियम के अंतर्गत बनने वाले प्रथम गवर्नर जनरल कौन थे? वारेन हेस्टिंग्स प्रथम गवर्नर जनरल थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, 1813 के चार्टर एक्ट के द्वारा किन धर्म प्रचारकों को भारत में धर्म प्रचार का अधिकार मिला? ईसाई धर्म प्रचारकों को भारत में धर्म प्रचार का अधिकार मिला 1813 के चार्टर एक्ट के द्वारा। भारत के किस अधिनियम को माले मिंटो सुधार के नाम से भी जाना जाता है? भारतीय परिषद अधिनियम 1909 को माले मिंटो सुधार के नाम से भी जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय संविधान में प्रस्तावना की भाषा किस देश से ली गई है? ऑस्ट्रेलिया से ली गई है। प्रस्तावना की भाषा ऑस्ट्रेलिया देश से ली गई है और प्रस्तावना भारतीय संविधान में अमेरिका से ली गई है। प्रस्तावना अमेरिका से ली गई है और प्रस्तावना की भाषा ऑस्ट्रेलिया देश से ली गई है। राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत किस देश से लिए गए हैं? आयरलैंड से राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत भारतीय संविधान में लिए गए हैं। किस अधिनियम के द्वारा बर्मा यानी कि म्यांमार को भारत से अलग किया गया था? भारत सरकार अधिनियम 1935 के द्वारा म्यांमार को भारत से अलग किया गया था। संविधान द्वारा किनके लिए लोकसभा और विधानसभाओं में सीटों के आरक्षण का प्रावधान किया गया है? अनुसूचित जनजातियों के लिए किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय संविधान में मूलभूत अधिकार किस संविधान से लिए गए थे? अमेरिकी संविधान से मूलभूत अधिकार, मौलिक अधिकार लिए गए हैं अमेरिकी संविधान से। भारत के संविधान का कौन सा अनुच्छेद सामान्य नागरिक संहिता से संबंधित है? अनुच्छेद 44 है जो सामान्य नागरिक संहिता से संबंधित है, अनुच्छेद 44 है। और गोवा एकमात्र राज्य है जहां पर सामान्य नागरिक संहिता लागू है, गोवा राज्य में। नेक्स्ट क्वेश्चन, राज्य किसी भी नागरिक के साथ धर्म, मूल वंश, जात, लिंग, जन्मस्थान या इनमें से किसी के आधार पर कोई भी भेद नहीं करेगा, ये किस अनुच्छेद में दिया गया है? अनुच्छेद 15 में बताया गया है, आर्टिकल 15 में बताया गया है। किस अनुच्छेद में शामिल मौलिक कर्तव्य अनुच्छेद 21 के समान है? अनुच्छेद इक्यावन क्लोज ए में शामिल मौलिक कर्तव्य अनुच्छेद 21 के समान है।
अगला क्वेश्चन, किस मौलिक कर्तव्य प्रावधान में यह निर्धारित किया गया है कि सभी भारतीयों को भारतीय राष्ट्रीय ध्वज और भारतीय राष्ट्रगान के प्रति सम्मान दिखाना चाहिए? अनुच्छेद इक्यावन ए क्लोज ए में बताया गया है, अनुच्छेद इक्यावन ए क्लोज ए में। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस अनुच्छेद में ये उल्लेख किया गया है कि नीति निर्देशक सिद्धांत न्यायालय द्वारा परिवर्तनीय नहीं है? अनुच्छेद सैंतीस में बताया गया है, आर्टिकल 37 में बताया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, बच्चों की शिक्षा से संबंधित अंतिम उपधारा के 2002 में मौलिक कर्तव्यों के एक भाग के रूप में जोड़ी गई थी। इस संशोधन को संविधान में के तहत शामिल किया गया था, अनुच्छेद 21 ए के तहत शामिल किया गया था, आर्टिकल 21 क्लोज ए के तहत शामिल किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, मौलिक कर्तव्य भारत के संविधान के किस अनुच्छेद में निहित हैं? अनुच्छेद इक्यावन क्लोज ए में मौलिक कर्तव्य बताए गए हैं, अनुच्छेद इक्यावन क्लोज ए में और भाग चार का में, भाग चार का में अनुच्छेद इक्यावन क्लोज ए में मौलिक कर्तव्य बताए गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, आपातकाल के दौरान किन मौलिक अधिकारों को निलंबित नहीं किया जा सकता? अनुच्छेद 20 और 21 को आपातकाल में भी निलंबित नहीं किया जा सकता। और मौलिक अधिकारों को निलंबित कौन करता है? राष्ट्रपति मौलिक अधिकारों को निलंबित करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, भारत के राष्ट्रपति केवल किसके लिखित सिफारिश पर राष्ट्रीय आपात स्थिति की उद्घोषणा जारी कर सकते हैं? ऐसा मंत्रिमंडल जिसमें केवल संघ के मंत्रिमंडल के सदस्य शामिल हो के द्वारा जारी उद्घोषणा पर राष्ट्रपति आपात स्थिति की घोषणा कर सकता है। भारतीय संविधान की किस अनुच्छेद का संबंध युद्ध, बाहरी आक्रमण और सशस्त्र विद्रोह के कारण लगाए जाने वाले आपातकाल से है? अनुच्छेद तीन सौ बावन का संबंध है, आर्टिकल तीन सौ बावन का संबंध है। संविधान के अनुच्छेद दो सौ चौहत्तर के अनुसार कराधान को प्रभावित करने वाले विधायकों के लिए किसकी पूर्व सिफारिश की आवश्यकता है? लोकसभा अध्यक्ष की पूर्व सिफारिश की आवश्यकता होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, लोकसभा में बैठक की अध्यक्षता कौन करता है? लोकसभा अध्यक्ष करता है, लोकसभा स्पीकर करता है। भारतीय संविधान के अंतर्गत आपातकाल की उद्घोषणा का आधार नहीं हो सकता। आंतरिक अशांति आपातकाल की घोषणा का आधार नहीं हो सकता है, क्योंकि आंतरिक अशांति शब्द की जगह पर अब सशस्त्र विद्रोह कर दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन केंद्रीय बजट की तैयारी और प्रस्तुति के लिए जिम्मेदार है? आर्थिक मामलों का विभाग होता है जो केंद्रीय बजट की तैयारी और प्रस्तुति के लिए जिम्मेदार होता है। लोकसभा में वोटिंग के दौरान पहले चरण में कौन मत नहीं डाल सकता? लोकसभा अध्यक्ष पहले चरण में वोट नहीं डाल सकता है, लोकसभा स्पीकर। संसद में कोई विधेयक धन विधेयक है या नहीं, इस पर अंतिम निर्णय कौन लेता है? लोकसभा अध्यक्ष, लोकसभा स्पीकर तय करता है कि कोई विधेयक धन विधेयक है या नहीं है।
लोकसभा में प्रश्नों को स्वीकार्यता का फैसला कौन करता है? लोकसभा अध्यक्ष करता है। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अनुसार मंत्रिपरिषद सामूहिक रूप से लोकसभा के प्रति उत्तरदायी होगी? अनुच्छेद 75 क्लोज तीन के तहत मंत्रिपरिषद सामूहिक रूप से लोकसभा के प्रति उत्तरदायी होती है, अनुच्छेद 75 क्लोज तीन के तहत। नेक्स्ट क्वेश्चन, लोक लेखा समिति के सदस्यों को कितनी अवधि के लिए चुना जाता है? एक वर्ष के लिए लोक लेखा समिति के सदस्यों को चुना जाता है, एक वर्ष के लिए। भारत के सबसे लंबे समय तक सेवा करने वाले प्रधानमंत्री कौन थे? पंडित जवाहरलाल नेहरू थे, जो सबसे लंबे समय तक भारत के प्रधानमंत्री रहे। नेक्स्ट क्वेश्चन, किसने भारत के प्रधानमंत्री के पद पर एक से अधिक कार्यकाल में सेवा दी? अटल बिहारी वाजपेयी ने एक से अधिक बार कार्यकाल में सेवाएं दी थी। भारत के संविधान के कौन से अनुच्छेद में ये प्रावधान किया गया है कि प्रत्येक राज्य में एक राज्यपाल होगा? अनुच्छेद एक सौ बावन क्लोज दो में बताया गया है कि प्रत्येक राज्य में एक राज्यपाल होगा, आर्टिकल एक सौ बावन क्लोज दो में। किस राज्य में राज्यपाल को कानून और व्यवस्था तथा उससे संबंधित उसके कार्यों के निर्वहन के संबंध में संविधान के अनुच्छेद तीन सौ इकहत्तर एच के तहत विशेष जिम्मेदारी दी गई है? अरुणाचल प्रदेश राज्य में दी गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद राज्यपाल की सभी कार्यपालिका शक्तियों से संबंधित है? अनुच्छेद एक सौ चौवन है जो राज्यपाल की सभी कार्यपालिका शक्तियों से संबंधित है, आर्टिकल एक सौ चौवन है। किस अनुच्छेद के तहत भारतीय संविधान में वित्तीय आपातकाल का उल्लेख किया गया है? अनुच्छेद 360 में वित्तीय आपातकाल का उल्लेख किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सभी अल्पसंख्यकों को धर्म या भाषा के आधार पर अपनी रुचि के शिक्षण संस्थानों की स्थापना और प्रशासन का अधिकार होगा। भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद इस अधिकार की गारंटी देता है? अनुच्छेद तीस है, आर्टिकल तीस है जो इस अधिकार की गारंटी देता है, आर्टिकल तीस है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय संविधान की समवर्ती सूची की धारणा किस देश के संविधान से ली गई है? ऑस्ट्रेलिया के संविधान से समवर्ती सूची की धारणा ली गई है, ऑस्ट्रेलिया के संविधान से। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस अनुच्छेद के तहत कोई नागरिक मूल अधिकारों के किसी भी उल्लंघन के लिए सीधे ही उच्चतम न्यायालय में मुकदमा कर सकता है? अनुच्छेद बत्तीस के तहत मूल अधिकारों के उल्लंघन पर कोई भी नागरिक सीधे उच्चतम न्यायालय में मुकदमा कर सकता है, आर्टिकल बत्तीस के तहत। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत के संविधान के कौन से अनुच्छेद में भारत के राष्ट्रपति के महाभियोग के प्रावधानों के बारे में उल्लेख किया गया है? अनुच्छेद इकसठ में किया गया है, आर्टिकल इकसठ में महाभियोग की प्रक्रिया बताई गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन, पंचायत राज प्रणाली पहले किन दो राज्यों में लागू की गई? आंध्र प्रदेश और राजस्थान में सर्वप्रथम पंचायत राज प्रणाली लागू की गई थी, आंध्र प्रदेश और राजस्थान में।
दोस्तों हमने एक E-Book लॉन्च कर दी है GK संजीवनी। इस E-Book की खास बात यह है कि इसमें आपको इतिहास, संविधान, भूगोल, अर्थशास्त्र और सामान्य विज्ञान के 3500 प्लस क्वेश्चनों का 60 संग्रह मिलेगा। ये E-Book आपके सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए महत्वपूर्ण E-Book है, तो आप इस E-Book को बाय कर सकते हैं। इस E-Book का प्राइस मात्र फोर्टी नाइन रुपये है, उनचास रुपये इस E-Book का प्राइस है। आप इसे ईजिली बाय कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया गया है, लिंक पर क्लिक करके आप आसानी से इस E-Book को बाय कर सकते हैं। तो चलिए अगले क्वेश्चन पर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्ष 1977 में किसकी अध्यक्षता के अंतर्गत पंचायत राज की जांच करने के लिए एक सरकारी समिति नियुक्त की गई? अशोक मेहता की अध्यक्षता में की गई थी। भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद संसद को नागरिकता का अधिकार विनियमित करने की शक्ति देता है? अनुच्छेद 11 है, आर्टिकल 11 है, जो संसद को नागरिकता का अधिकार विनियमित करने की शक्ति प्रदान करता है। चुनाव आयोग किस अनुच्छेद के अंतर्गत स्थापित किया गया है? अनुच्छेद 324 के अंतर्गत चुनाव आयोग स्थापित किया गया है, आर्टिकल 324 के अंतर्गत। अगला क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के तहत संसद को नागरिकता के संबंध में कानून बनाने का अधिकार प्रदान किया गया है? अनुच्छेद 11 में किया गया है। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत जिला योजना समिति का गठन किया गया है? अनुच्छेद 243 में जिला योजना समिति का गठन किया गया है, अनुच्छेद 243 के अंतर्गत। भारत के संविधान में प्रेस की स्वतंत्रता किस अनुच्छेद के तहत सुनिश्चित की गई है? अनुच्छेद उन्नीस के तहत प्रेस की स्वतंत्रता सुनिश्चित की गई है, आर्टिकल उन्नीस के तहत। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में उपराष्ट्रपति को हटाने की प्रक्रिया दी गई है? अनुच्छेद सड़सठ में उपराष्ट्रपति को हटाने की प्रक्रिया दी गई है, अनुच्छेद सड़सठ में। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में किसका संशोधन विशेष बहुमत के द्वारा किया जा सकता है? अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ के तहत संविधान का संशोधन विशेष बहुमत के द्वारा किया जा सकता है, अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ के तहत संविधान का संशोधन। अगला क्वेश्चन, कौन सा अनुच्छेद उपाधियों के अंत से संबंधित है? अनुच्छेद 18 में उपाधियों का अंत बताया गया है, आर्टिकल 18 में। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में प्राण तथा दैहिक स्वतंत्रता का संरक्षण का वर्णन किया गया है? अनुच्छेद 21 में किया गया है। अगला क्वेश्चन, डॉक्टर अंबेडकर के अनुसार कौन सा अनुच्छेद भारतीय संविधान का हृदय एवं आत्मा कहलाता है? अनुच्छेद 32 है, आर्टिकल 32 है, जिसे भारतीय संविधान का हृदय एवं आत्मा कहा जाता है और आर्टिकल 32 में संवैधानिक उपचारों का अधिकार बताया गया है।
नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत किसी राज्य को संवैधानिक उपबंधों के अनुसार न चला पाने के आधार पर आपातकाल घोषित किया जा सकता है? अनुच्छेद 356 के तहत आपातकाल घोषित किया जा सकता है राज्यों में। और सबसे पहले राष्ट्रपति शासन जो कि अनुच्छेद 356 के तहत लगाया जाता है, पंजाब राज्य में लगाया गया था। पंजाब राज्य में सर्वप्रथम राष्ट्रपति शासन अनुच्छेद 356 के तहत लगाया गया था। भारतीय संविधान में धन विधेयक की परिभाषा किस अनुच्छेद में दी गई है? अनुच्छेद 110 में धन विधेयक की परिभाषा दी गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन, दसवीं अनुसूची के तहत लोकसभा के किसी सदस्य की अयोग्यता से संबंधित मुद्दों पर निर्णय कौन लेता है? लोकसभा अध्यक्ष लेता है। भारत के संविधान का कौन सा अनुच्छेद भारत में एक नए राज्य के गठन के लिए दिया गया है? अनुच्छेद 3 है जिसके तहत भारत में नए राज्य का गठन किया जाता है, आर्टिकल 3 के तहत। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक सौ चौबीसवां संविधान संशोधन विधेयक 2019 किससे संबंधित है? आर्थिक आरक्षण से संबंधित है एक सौ चौबीसवां संविधान संशोधन विधेयक। भारत के संविधान के किस अनुच्छेद में लोकसभा में अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति के लिए सीटों के आरक्षण का प्रावधान है? अनुच्छेद 330 में, आर्टिकल 330 में अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति के लिए सीटों के आरक्षण का प्रावधान किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद विभिन्न आधारों पर किसी भी भारतीय नागरिक के साथ भेदभाव से संबंधित है? अनुच्छेद 15 है जिसमें बताया गया है कि कोई भी नागरिक किसी भी नागरिक के साथ भेदभाव नहीं करेगा किसी भी तरीके से। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के तहत हिंदी को आधिकारिक राजभाषा घोषित किया गया है? अनुच्छेद 343 के तहत हिंदी को भारत की आधिकारिक राजभाषा घोषित किया गया है। किस अनुच्छेद के तहत भारत के प्रत्येक नागरिक को स्वास्थ्य का अधिकार दिया गया है? अनुच्छेद 21 के तहत भारत के प्रत्येक नागरिक को स्वास्थ्य का अधिकार दिया गया है। अगला क्वेश्चन, भारत के संविधान के किस अनुच्छेद में कहा गया कि भारत के क्षेत्र के सभी प्राधिकरण नागरिक और न्यायिक सर्वोच्च न्यायालय के सहायक के रूप में कार्य करेंगे? अनुच्छेद 144 में कहा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय प्रशासनिक सेवा और भारतीय पुलिस सेवा को किस अनुच्छेद के तहत संसद द्वारा बनाई गई सेवाओं के अंतर्गत माना जाता है? अनुच्छेद 312 के तहत संसद द्वारा बनाई गई सेवाओं के अंतर्गत माना जाता है, अनुच्छेद 312 के तहत। अगला क्वेश्चन, भारतीय संघ के प्रधानमंत्री और अन्य मंत्रियों को भारत के संविधान के किस अनुच्छेद के तहत राष्ट्रपति द्वारा नियुक्त किया जाता है? अनुच्छेद 75 के तहत, आर्टिकल 75 के तहत राष्ट्रपति के द्वारा नियुक्त किया जाता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत के संविधान का अनुच्छेद सत्रह किसके उन्मूलन से संबंधित है? अस्पृश्यता के उन्मूलन से संबंधित है अनुच्छेद सत्रह। भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद धर्म, वंश, जात, लिंग, जन्मस्थान के आधार पर भेदभाव पर रोक लगाता है? अनुच्छेद पंद्रह है जो भेदभाव पर लोग रोक लगाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में जनसंख्या के किसी समूह में बोली जाने वाली भाषा को लेकर विशेष प्रावधान किए गए हैं? अनुच्छेद तीन सौ सैंतालीस में किए गए हैं, आर्टिकल तीन सौ सैंतालीस में। किस अनुच्छेद के अंतर्गत संसद संविधान में संशोधन कर सकते हैं? अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ के तहत संसद संविधान में संशोधन कर सकते हैं और अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ भाग बीस में बताए गए हैं। भाग बीस में अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ बताए गए हैं। कौन सा अनुच्छेद सर्वोच्च न्यायालय की अनुषंगी शक्तियों से संबंधित है? अनुच्छेद एक सौ चालीस है जो सर्वोच्च न्यायालय की अनुषंगी शक्तियों से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किसके अंतर्गत भारतीय प्रशासनिक सेवा और भारतीय पुलिस सेवा को संसद द्वारा सृजित सेवाएं माना जाता है? अनुच्छेद तीन सौ बारह के अंतर्गत माना जाता है। भारत के संविधान की किस अनुच्छेद में संसद के दोनों सदनों की संयुक्त बैठक का प्रावधान किया गया है? अनुच्छेद एक सौ आठ में संसद के दोनों सदनों की संयुक्त बैठक का प्रावधान किया गया है और संसद के दोनों सदनों की संयुक्त बैठक भारत का राष्ट्रपति बुलाता है और बैठक की अध्यक्षता लोकसभा अध्यक्ष करता है। भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद प्रशासनिक न्यायाधिकरणों से संबंधित है? अनुच्छेद तीन सौ तेईस क्लोज ए है जो प्रशासनिक न्यायाधिकरणों से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद एक जीएसटी परिषद की स्थापना से संबंधित है? अनुच्छेद दो सौ उन्यासी है, दो सौ उन्यासी है जो जीएसटी परिषद की स्थापना से संबंधित है। भारतीय संविधान के कौन से अनुच्छेद संघ कार्यकारिणी से संबंधित है? अनुच्छेद बावन से अठहत्तर है जो संघ कार्यकारिणी से संबंधित है, अनुच्छेद बावन से अठहत्तर। संविधान के किस अनुच्छेद का संबंध संविधान संशोधन प्रक्रिया से है? अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ का संबंध है संविधान संशोधन प्रक्रिया से। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद राष्ट्रपति के महाभियोग से संबंधित है? अनुच्छेद इकसठ है, आर्टिकल इकसठ है जो राष्ट्रपति के महाभियोग से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद धन विधेयक की परिभाषा से संबंधित है? अनुच्छेद एक सौ दस है जो धन विधेयक की परिभाषा से संबंधित है। अनुच्छेद एक सौ दस में धन विधेयक की परिभाषा दी गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सभी अल्पसंख्यकों को धर्म या भाषा के आधार पर अपनी रुचि के शिक्षण संस्थाओं की स्थापना और प्रशासन का अधिकार होगा। भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद इस अधिकार की गारंटी देता है? अनुच्छेद तीस है, आर्टिकल तीस है जो इस अधिकार की गारंटी देता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद उपराष्ट्रपति के चुनाव से संबंधित है? अनुच्छेद छाछठ है जो उपराष्ट्रपति के चुनाव से संबंधित है और अनुच्छेद बासठ में अनुच्छेद बासठ में बताया गया है कि भारत का एक उपराष्ट्रपति होगा। भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद उच्च न्यायालय को नागरिकों के मौलिक अधिकारों के प्रवर्तन के लिए रिट जारी करने का अधिकार देता है? अनुच्छेद 226 है जो हाई कोर्ट को मौलिक अधिकारों के प्रवर्तन के लिए रिट जारी करने का अधिकार देता है। अनुच्छेद 226 है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद भारत के नागरिकों को संवैधानिक सुधारों का अधिकार प्रदान करता है? अनुच्छेद 32 है जो संवैधानिक सुधारों का अधिकार प्रदान करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति के लिए किस अनुच्छेद के अंतर्गत निम्न सदन यानी कि लोकसभा में सीटों के आरक्षण के प्रावधान किए गए हैं? अनुच्छेद 330 में सीटों के आरक्षण का प्रावधान किया गया है। भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद राज्य को उपाधियां यानी कि टाइटल्स प्रदान करने से रोकता है? अनुच्छेद 18 है जो राज्य को उपाधियां प्रदान करने से रोकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, संविधान का निम्न में से कौन सा अनुच्छेद राज्य की लोक सेवाओं में न्यायपालिका को कार्यपालिका से पृथक रखने के लिए कदम उठाने हेतु राज्य को निर्देशित करता है? अनुच्छेद 50 है जो राज्य को निर्देशित करता है। कौन 1946 में मद्रास निर्वाचन क्षेत्र से संविधान सभा के सदस्य बने थे? अम्मू स्वामीनाथन है। अम्मू स्वामीनाथन है जो 1946 में मद्रास निर्वाचन क्षेत्र से संविधान सभा के सदस्य बने थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय संविधान की प्रस्तावना में संशोधन कितनी बार किया गया है? केवल एक बार प्रस्तावना में संशोधन किया गया है और बयालीसवें संविधान संशोधन के द्वारा प्रस्तावना में सब संशोधन किया गया था पहली बार, और प्रस्तावना में अखंडता शब्द जोड़े गए थे। प्रस्तावना में अखंडता शब्द जोड़ा गया था बयालीसवां संविधान संशोधन के द्वारा। कौन से मौलिक अधिकार देश में आपातकाल घोषित होने पर भी निलंबित नहीं किए जा सकते हैं? अनुच्छेद 20 और 21 हैं जो आपातकाल में भी निलंबित नहीं किए जा सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद अस्पृश्यता की अवधारणा को समाप्त करता है और किसी भी रूप में इसके अभ्यास को प्रतिबंधित करता है? अनुच्छेद 17 है जो अस्पृश्यता उन्मूलन को समाप्त करता है। दोस्तों GK संजीवनी ई बुक को आप जरूर बाय करिएगा। इस ई बुक में आपको 3500 प्लस क्वेश्चनों का सार संग्रह मिलेगा। ये ई बुक आपके सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए महत्वपूर्ण ई बुक है। प्राइस मात्र फोर्टी नाइन रुपये है, उनचास रुपये इस ई बुक का प्राइस है। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया गया है, लिंक पर क्लिक करके आप इजीली इस ई बुक को बाय कर सकते हैं। और दोस्तों वीडियो पसंद है तो इस वीडियो को लाइक करिएगा और इस वीडियो को शेयर भी करिएगा। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि हम जो भी वीडियो डालें उसके नोटिफिकेशन आप तक जरूर पहुंचे। कमेंट करके बताइए कि आपको ये वीडियो कैसी लगी और कमेंट सेक्शन में बताइए कि आपको ऐसी और भी वीडियो चाहिए और किस टॉपिक पर वीडियो चाहिए, ये कमेंट सेक्शन में आप जरूर बताइएगा।
टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया गया है, टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिए। सो मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।